ऑल राइट गाइस, तो इस वीडियो का थंबनेल देख के तो आप समझ ही चुके होंगे कि ये वीडियो आपके लिए कितना ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा Price action बताने वाला हूँ, एक ऐसी strategy बताने वाला हूँ जो कि यूट्यूब पर आज तक आपको किसी ने बताई ही नहीं है। क्योंकि यूट्यूब पर अगर किसी को पता भी होगा तो आपको ये बताना प्रेफर नहीं करेगा, क्योंकि ये एक ऐसी strategy है जो आपका पूरा लॉस रिकवर करवा देगी और आपका, आपको जो है एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना देगी, ठीक है। और यहाँ पे जो आप अभी, अभी मेरी ट्रेड देख पा रहे हो, ये ट्रेड मैंने उसी strategy पे, उसी, अ, Price action के बेसिस पे प्लेस की है जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो का कोई भी पार्ट मिस मत करना। यहाँ पे आप देख पा रहे हो मेरी जो है चारों की चारों ट्रेड, पांचों की पांचों ट्रेड, चा, सॉरी चारों की चारों ट्रेड जो है विन हो चुकी हैं। और यहाँ पे जो है हमने वही Price action use किया था जो इस वीडियो में आप अभी सीखोगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि, कि वीडियो का कोई भी पार्ट मिस मत करना, हर एक पार्ट वीडियो का इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोई भी इंपॉर्टेंट पार्ट, पार्ट मिस करते हो तो आप शायद अपना प्रॉफिट के बजाय लॉस कर लोगे, ठीक है। और ट्राई करना कि इस वीडियो में आप बेस्ट से बेस्ट कमेंट कर पाओ, जो भी बेस्ट कमेंट रहेगा उनको जो है मैं टेन टेन डॉलर का गिव अवे करूंगा, ठीक है। और यहाँ पे आप मेरा TELEGRAM CHANNEL भी देख सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरे टेलीग्राम मेंबर्स जो है किस तरीके से प्रॉफिट कर रहे हैं, मेरे साथ डेली प्रॉफिट कर रहे हैं, मेरे शॉर्ट शॉर्ट्स पर ट्रेड कर रहे हैं, मेरे साथ कंपाउंडिंग कर रहे हैं और अपनी लाइफ को चेंज कर रहे हैं। तो अगर आप इनकी तरह जो है मेरे साथ ट्रेड करना चाहते हो, मेरे साथ प्रॉफिट में रहना चाहते हो, आप मेरा वीआईपी ग्रुप भी देख सकते हो। यहाँ पे भी जो है मेरे वीआईपी मेंबर्स जो है अच्छा खासा डेली प्रॉफिट कर सक-, करते हैं, मेरे शॉर्ट शॉर्ट्स पर ट्रेड करते हैं, मेरे साथ कंपाउंडिंग करते हैं और प्रॉफिट में रहते हैं। तो अगर आप भी इनकी तरह प्रॉफिट करना चाहते हो मेरे साथ, तो आपको TELEGRAM CHANNEL का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से मेरा TELEGRAM CHANNEL जरूर से जरूर ज्वाइन करना, ठीक है। तो चलिए अभी वीडियो के मेन पॉइंट पर आते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि आपको नीचे दो लाइन दिखा रही, दिख रही होंगी। ये दो लाइन कौन सी हैं? एक लाइन है बुल्स पावर की, एक है बियर्स पावर की, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाओगे आपको यहाँ से ये लाइन देखने के लिए मिल जाएगी। जब आप इंडिकेटर के सेक्शन में आओगे तो यहाँ पे ये बियर्स पावर और ये बुल्स पावर, जब आप इन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ये लाइन लग जाएगी, ठीक है। ये लाइन लग के आ जाएगी। बट इनकी जो सेटिंग्स है वो आपको मैं TELEGRAM CHANNEL पे पोस्ट कर दूंगा, तो आप मेरे TELEGRAM CHANNEL को जब ज्वाइन करोगे, जो कि डिस्क्रिप्शन में आप लिंक मिल जाएगा आपको मेरे TELEGRAM CHANNEL का, आप मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करोगे तो आपको वो इनकी सेटिंग्स भी पता चल जाएगी, तो आप उनकी सेटिंग्स भी आप मेरे टेलीग्राम से देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं कि हमें इन लाइंस पे या फिर इन बुल्स पावर पे, इन बियर्स पावर पे ट्रेड कैसे करना है ताकि हम एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकें, ठीक है। देखिए हर ची-, हर वीडियो में मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बोलता हूँ, वो ये कि आप ट्रेड कोई सी, आप कोई भी Price action से ट्रेड कर रहा हूँ, कोई भी strategy से ट्रेड कर रहा हूँ, किसी से भी ट्रेड कर रहा हूँ, लेकिन आपको ट्रेंड का हमेशा ध्यान रखना है कि ट्रेंड कहाँ का है। अगर मार्केट में अप ट्रेंड होगा तो आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रीन कैंडल पे ट्रेड करनी है, वही चीज़ आपको यहाँ पे भी फॉलो करनी है। आपको जब अप ट्रेंड दिखाई दे तो आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रीन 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 कैंडल पे ट्रेड लेनी है। और वहीं पे किसी पेयर में देख लेते हैं हम कि आप मान लीजिए यहाँ पे ये डाउन ट्रेंड है तो हमें सिर्फ और सिर्फ रेड कैंडल पे ट्रेड लेनी है। बट ये ट्रेड्स लेनी कब है, ये, ये हमें ये दो लाइंस बताएंगे, ये बुल्स पावर वाली लाइन बताएगी और बियर्स पावर वाली लाइन बताएगी, ठीक है। तो कब कौन सी लाइन क्या बता रही है हमें, ये हम थोड़ा जान लेते हैं।
एक और चीज़, वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको ट्रेड कहाँ नहीं करना है, क्योंकि क्या होता है कि आपको ये पता नहीं होता कि आपको ट्रेड कहाँ नहीं करना है, तो आप हर जगह ट्रेड प्लेस कर देते हो, इससे क्या होता है आपके विनिंग के चांसेस 50-50 हो जाते हैं और आप इस तरीके से अपना लॉस कर बैठते हो। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप एंड वाला पार्ट मिस ना करो। और वीडियो के बीच में भी मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें ऐसी बताऊंगा जहां पे आप, आपको ये लगेगा कि हाँ यहाँ पे आपको ट्रेड अवॉइड करनी है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम ऊपर वाली लाइन की बात करते हैं। ऊपर वाली लाइन है जो है बुल्स पावर की। बुल्स पावर का मतलब होता है ग्रीन कैंडल्स, यानी कि मार्केट का ऊपर जाना। और नीचे वाली लाइन है जो है वो है बियर्स पावर की, इसका मतलब होता है मार्केट का नीचे जाना, यानी कि रेड कैंडल, ठीक है। तो अब ये वाली जो बुल्स पावर है, ये जैसे जैसे ये ऊपर जाएगी वैसे वैसे हम ग्रीन कैंडल पे ट्रेड लगाएंगे, लेकिन ऐसे हर कहीं नहीं लगाएंगे। हमें एक साथ दोनों लाइन को देखना है, बियर्स पावर को भी देखना है, बुल्स पावर को भी देखना है। हमें देखना है कि मार्केट में नीचे गिरने वालों की संख्या कितनी है, ऊपर जाने वालों की संख्या कितनी है, दोनों को हम देखेंगे। देन जो है हम किसी कैंडल पे ट्रेड करेंगे। और हाँ, एक और चीज हम कभी ये भी देखेंगे कि अगर कोई भी ऐसी चीज आई मार्केट में, कोई ऐसा एरर आया, तो हम वहां पे ट्रेड करना अवॉइड भी करेंगे। हमें हमेशा ट्रेड नहीं करना है, हमें कुछ ट्रेड अवॉइड भी करना है, ठीक है। तो इन दो जो है इंडिकेटर्स की सेटिंग तो आपको टेलीग्राम पे मिल ही जाएगी। अब आपको मैं बताता हूं कि आपको ट्रेड कहां प्लेस करना है, ठीक है। लाइक यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, आप मेरे थोड़े कर्सर पे ध्यान देना, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये वाली ग्रीन लाइन यहाँ से ऊपर गई है, इस पॉइंट से यहाँ से ऊपर गई है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे इस कैंडल को छोड़ के हमें इस वाली कैंडल पे ट्रेड करना है। जहां से इसने ये ऊपर गई है उस वाली कैंडल पे आप कर्सर को ऐसे रखना थोड़ा और देखना कि यहाँ पे जो भी कैंडल हो वहां पे ट्रेड मत करना, मतलब कि इस कैंडल पे ट्रेड हमें नहीं करना है, हमें इस वाली ग्रीन कैंडल पे ट्रेड करना है, ठीक है। आपको पहली चीज ये चेक करनी है कि मार्केट अप ट्रेंड में है, तभी जो है आपको ग्रीन कैंडल पे ट्रेड करना है। देन सेकंड थिंग, आपको ये चीज चेक करनी है कि मार्केट जो है लाइन वो ऊपर जा रही है या नीचे जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये ग्रीन लाइन जो है ये ऊपर जा रही है, ठीक है। इसके साथ साथ अब हमें रेड लाइन को भी देखना है कि रेड लाइन कहाँ जा रही है। अगर ये रेड लाइन भी ऊपर जा रही होगी तब जो है हमें ग्रीन कैंडल पे ट्रेड प्लेस करना है। अगर ये रेड लाइन नीचे जा रही होगी तो हमें यहाँ पे ट्रेड अवॉइड करना है, यहाँ पे ट्रेड नहीं करना है। इसका रीज़न ये है कि यहाँ पे बुल्स दिख रहे हैं हमें, बुल्स ऊपर जाते हुए दिख रहे हैं, लेकिन बियर्स जो है नीचे जाते हुए दिख रहे हैं। अब यहाँ पे बुल्स की मतलब ग्रीन कैंडल के बनने की और रेड कैंडल के बनने की 50-50% चांसेस रहे हैं, तो हम यहाँ पे ऐसी कैंडल पे ट्रेड नहीं करेंगे। हमें दोनों ही लाइन साथ में ऊपर जाती हुई दिखनी दिखनी है और दोनों ही लाइन जो है साथ में नीचे आती हुई दिखनी है। यानी कि जब हम ग्रीन कैंडल के लिए ट्रेड करेंगे तो हम ऊपर के लिए देखेंगे इसको, और अब जब हम रेड कैंडल के लिए ट्रेड करेंगे, मान ली-, मान लीजिए यहाँ ट्रेड करेंगे, तब जो है हम जो है, आ, दोनों ही कैंडल, दो, दोनों ही लाइन को नीचे जाते हुए देखेंगे। एक और चीज़ वो ये कि आप जब है, आ, ग्रीन कैंडल पर मान लीजिए यहाँ पे आप बुल्स की, बुल्स पे ट्रेड कर रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आप बुल्स पावर देख रहे हैं, यहाँ पे बुल्स पावर ने जो है यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट किया, तो आप यहाँ पे इस कैंडल से इस कैंडल पे ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको ये भी चेक करना है कि जो रेड कैंडल भी इसके साथ, सॉरी रेड रेड लाइन भी इसके साथ ऊपर जा रही है या नहीं जा रही है। हाँ, एक और चीज़ कि ये रेड लाइन इस इक्वल रह सकती है, मतलब इक्वल एक ही जगह पे ऐसे मूव कर सकती है, एक लाइन में मूव कर सकती है, लेकिन ये नीचे नहीं जा सकती, इसको सिर्फ और सिर्फ ऊपर आना रहेगा। ये इक्वल रहेगी तो भी चलेगा, हम तो भी ट्रेड कर सकते हैं, बट इस रेड लाइन को नीचे नहीं जाना है। अगर हम ग्रीन के लिए ट्रेड कर रहे हैं, हम ग्रीन के लिए ट्रेड कर रहे हैं तो इस रेड लाइन को सिर्फ और सिर्फ ऊपर ही जाना है। अगर ये नीचे आती है तो हम ट्रेड अवॉइड कर देंगे, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अभी हमने बात कर ली यहाँ पे किसकी, हमने बात कर ली यहाँ पे, ओके, यहाँ पे हमने बात कर ली किसकी, ग्रीन कैंडल की। अब हम बात करते हैं रेड कैंडल की। तो यहाँ पे आपको रेड कैंडल्स दिखाई दे रही होंगी और साथ ही साथ आपको एक और चीज दिखाई दे रही होगी, वो है डाउन ट्रेंड। क्योंकि सबसे पहली चीज तो हमें अपना ट्रेंड ही देखना है कि मार्केट में ट्रेंड कौन सा चल रहा है, ठीक है। मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है तो हम किस कैंडल पे ट्रेड करेंगे, हम रेड कैंडल पे ट्रेड करेंगे। और रेड कैंडल पे ट्रेड करने के लिए हम देखेंगे इस वाली रेड लाइन को। तो यहाँ पे आप थोड़ा ध्यान से देखोगे, मेरे कर्सर पे थोड़ा ध्यान दोगे, यहाँ पे ये वाली रेड लाइन ने यहाँ से नीचे जाना स्टार्ट किया, यहाँ से नीचे जाना स्टार्ट किया। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये वाली रेड लाइन ने यहाँ से नीचे जाना स्टार्ट किया है और यहाँ पे ये वाली ग्रीन लाइन ने भी यहीं से नीचे जाना स्टार्ट किया है। तो अब जो है हम ये रेड कैंडल्स पे ट्रेड कर सकते हैं, हम यहाँ पे रेड कैंडल्स पे ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर ये वाली रेड लाइन नीचे जा रही थी बट ये ग्रीन लाइन जो है ऊपर जा रही थी, तो हमें ये ट्रेड अवॉइड करना है, क्योंकि ग्रीन लाइन हमें ये बता रही है कि यहाँ पे बुल्स की पावर भी है और रेड लाइन हमें ये बता रही है कि यहाँ पे बियर्स की पावर भी है। तो यहाँ पे विनिंग के चांसेस जो है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हो गए हैं। अब जो है हमें यहाँ पे ट्रेड अवॉइड करना है, ठीक है। आई होप आपको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आ रही होगी, आपको वीडियो का हर एक पार्ट अच्छे से समझ में आ रहा होगा, कोई भी चीज़ आपने मिस नहीं की होगी, आपने वीडियो को स्किप नहीं किया होगा। अगर आपने वीडियो को स्किप किया होगा तो शायद आपने कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिस किए होंगे जो आपको आ, आपका लॉस का पार्ट बनेंगे, ठीक है। आप उनकी वजह से लॉस करोगे। तो मेरी आपसे यही ये रिक्वेस्ट रहेगी कि आप ऐसा कोई भी पॉइंट मिस ना करना कि जिससे आप लॉस करो, ठीक है। तो चलिए अभी आपको कुछ और चीज़ें बताता हूँ और आपको बताता हूँ कि आपको ट्रेड कहाँ अवॉइड करना है, ठीक है। चलिए वीडियो में थोड़ा आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लाइक ये ये यहाँ पे हमारे लिए कितनी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। यहाँ पे इस, यहाँ से जो है रेड लाइन ने भी नीचे जाना स्टार्ट किया और ग्रीन लाइन ने भी नीचे जाना स्टार्ट किया, तो हम इस वाली रेड कैंडल पे ट्रेड कर सकते थे। और साथ ही साथ यहाँ पे जो है डाउन ट्रेंड भी था, इतना अच्छा डाउन ट्रेंड, ठीक है, इतना अच्छा डाउन ट्रेंड जब भी आपको दिखाई दे तो आपको जो है ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है, आपको ट्रेड लेना ही लेना है 400%, ठीक है, 400%। ओके, तो यहाँ पे चलिए अभी मैं आपको कुछ और चीज़ें भी बताता हूँ कि आपको ट्रेड कहाँ अवॉइड करना है, ट्रेड कहाँ लेना है, कहाँ नहीं लेना है, वो चीज़ें आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे, पहली बात तो मार्केट में आपको मार्केट साफ सुथरा मार्केट चूज करना है, कोई ऐसा मार्केट चूज नहीं करना है जहाँ पे मार्केट में स्टक एरियाज हों या फिर रेंजी एरियाज हों। आपको एक ट्रेंडी मार्केट चूज करना है। ट्रेंडी मार्केट कैसा होता है? ट्रेंडी मार्केट ऐसा होता है, लाइक कोई भी पेयर पे चलते हैं, ट्रेंडी मार्केट ऐसा होता है, एक ट्रेंड में आ रहा है, ठीक है। ये जो है यहाँ पे एक ही जगह पे मार्केट में क्या हुआ, green candle, red candle, green candle, red candle, green candle, red candle. ये कैंडल्स हमें क्या शो कर रही हैं, ये कैंडल्स हमें शो कर रही हैं कि यहाँ पे जो है मार्केट ने डिसाइड ही नहीं कर पाया है कि मार्केट को किधर जाना है। तो आप कैसे डिसाइड कर लोगे भाई कि मार्केट किधर जाएगा किधर नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना कि आपको जो है सिर्फ और सिर्फ ट्रेंडी मार्केट में ही ट्रेड करना है, बाकी किसी भी मार्केट में ट्रेड नहीं करना है। ये मार्केट भी ट्रेंडी है, ये मार्केट भी ट्रेंड नहीं, ये मार्केट ट्रेंडी नहीं है। यहाँ पे मार्केट आपको लग रहा होगा कि मार्केट नीचे आ रहा है, बट यहाँ पे आप थोड़ा कैंडल्स को गौर से देखेंगे तो आपको एक चीज़ दिखाई देगी। यहाँ पे जो है ग्रीन कैंडल भी बनी है, रेड कैंडल भी बनी है, ग्रीन कैंडल भी बनी है, रेड कैंडल भी बनी है। तो मार्केट डिसाइड ही नहीं कर पा रहा है कि मार्केट में कैंडल्स कौन सी बननी है। तो यहाँ पे भी आपको ट्रेड्स को जो है अवॉइड करना है। अब सबसे मेन चीज आपको ट्रेड कहाँ अवॉइड करना है, मतलब आपको जो है मेन पार्ट एक ये है कि सबसे अगर आप ये वाली गलती कर देते हो जो मैंने आपको अभी बताने जा रहा हूँ, अगर आप उस गलती पे ट्रेड कर देते हो तो आपकी ट्रेड जो है थर्टी परसेंट विनिंग के चांसेस रहेंगे, लेकिन आपके सेवेंटी परसेंट लॉस के चांसेस रहेंगे। तो इस चीज़ से ज़रूर बचना। जो जो लोग अभी अभी तक वीडियो में हैं वो लोग अब समझ पाएंगे कि ये वीडियो में मैंने क्यों बोला था कि आपको लास्ट तक रुकना है, ठीक है। मान लीजिए ये वाली एक कैंडल थी, ये वाली रेड कैंडल थी, हमें यहाँ पे ये रेड लाइन नीचे जाते दिखी, सॉरी यहाँ से हमें रेड लाइन नीचे जाती हुई दिखी, यहाँ से भी हमें रेड लाइन नीचे जाती हुई दिखी, ठीक है, और सॉरी ग्रीन लाइन जाती हुई दिखी। तो हम समझ गए कि यहाँ पे अब जो है रेड कैंडल बनने वाली है, यहाँ पे रेड कैंडल बनने वाली है, हमें ये समझ में आ गया। बट अगर आप मार्केट में थोड़ा पीछे कहीं चलोगे और यहाँ पे मान लीजिए मार्केट ने एक स्ट्रॉन्ग एसएनआर लेवल बना के रखा हुआ है यहाँ पे कहीं पे, तो आपको जो है रेड कैंडल पे ट्रेड करना ही नहीं है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि मार्केट जो है उस वाली एसएनआर लेवल से टकरा के बाउंस बैक कर सकता है, हाँ ब्रेकआउट भी कर सकता है, लेकिन वहां पे चांसेस 50-50% हो जाएंगे। तो आप कोशिश ये करना कि मार्केट में एसएनआर लेवल ना हो, तब जा जो है आप ट्रेड करो। आपको ये मैंने बताया बियर्स के लिए, यानी कि आपको रेड कैंडल के लिए बताया। अब बताता हूं कि आपको ग्रीन कैंडल पे क्या करना, ग्रीन कैंडल पे क्या करना है, ठीक है। देखिए मैंने अभी आपको सिर्फ बताया है, अभी मैंने आपको एग्जांपल नहीं दिया, तो एग्जांपल भी आपको दे देता हूँ। लाइक यहाँ पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेते हैं, ये वाली, ओके, ये वाली हमने एक हॉरिजॉन्टल लाइन ली और ये हॉरिजॉन्टल लाइन को हमने कुछ यहाँ पे प्लेस कर दिया, लाइक इसको हम थोड़ा ऊपर ले जाएंगे और ये हॉरिजॉन्टल लाइन को हमने यहाँ प्लेस कर दिया, यहाँ पे, ठीक है, ओके, यहाँ पे प्लेस कर दिया। अब मार्केट जो है यहाँ से मार्केट मान लीजिए ऊपर चला गया था, यहाँ से ऊपर चला गया था मार्केट, अब वापस से नीचे आ रहा है और हम ये रेड ग्रीन जो है बुल्स पावर वाली लाइन को और बियर्स पावर वाली लाइन को भी देख रहे हैं, इन दोनों ही लाइन जो है नीचे जा रही हैं। और हमने क्या सोचा कि अब ये दोनों लाइन नीचे जा रही हैं तो हमें क्या करना है, हमें रेड कैंडल पे ट्रेड करना है।
बट आपने यहाँ पे इस वाले एस एन आर लेवल पे अगर ध्यान नहीं दिया तो मार्केट यहाँ से टकरा के इस वाली ग्रीन, ये वाली ग्रीन कैंडल टकरा, इस वाले एस एन आर लेवल से टकरा के ये मार्केट वापस भी जा सकता है। तो आप एस एन आर लेवल्स का भी खास ध्यान रखना। और अगर आपको एस एन आर लेवल्स का नॉलेज नहीं है कि किस तरीके से ड्रॉ करते हैं एस एन आर लेवल्स को, कौन सा एस एन आर लेवल जो है स्ट्रॉन्ग रहता है, कौन जो है वेरी स्ट्रॉन्ग रहता है, ये सब चीज़ें जो है आपको मेरे चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगी। आपको S N R level draw करना नहीं आता तो आप वो भी सीख जाओगे, ठीक है। तो आई होप गाइस कि आपको हर एक पॉइंट, हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आई होगी। मैंने जो जो भी अभी आपको समझाया है वो हर एक चीज़ समझ में आई होगी आपको। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रही कि वीडियो को एक बार फिर से देखो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो वीडियो को वॉच लेटर में करके रख दो, आप इस वीडियो को बाद में देख लेना। बट प्लीज़ आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, ऐसे अधूरे ज्ञान लेके आप जो है ट्रेड करने मत बैठ जाना, क्योंकि उससे आपको मिलना कुछ नहीं है, उससे सिर्फ आपका जाना ही जाना है, ठीक है। तो यही मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो का हर एक पार्ट तो आपने देखा ही होगा। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है, आई होप आपने स्किप भी नहीं किया होगा। मेरी ये सबसे बड़ी टेंशन रहती है कि आप जो है वीडियो को देखो लेकिन स्किप ना करो, हर एक पॉइंट अच्छे से समझो, क्योंकि कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे रहते हैं जो कि वीडियो का मेन पार्ट रहते हैं और आप उन्हीं मिस कर देते हो और जाके ट्रेड करने बैठ जाते हो। तो भाई सोचो आप प्रॉफिट कैसे कर सकते हो मार्केट में। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि हर एक पॉइंट जो है अच्छे से समझो, अच्छे से करो, ताकि आपको जो है लॉस ना करे। क्योंकि मैं, मैं देखता हूँ आपके, आप में से काफ़ी सारे लोगों के मेरे टेलीग्राम पे मैसेजेस आते हैं, बोलते सर मेरा इतना लॉस हुआ, उतना लॉस हुआ। हाँ, लॉस होगा आपका अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की। आप प्रैक्टिस करोगे, अभी जो strategy मैंने आपको ये strategy बता दी, आप जाके आप सीधे जाके ट्रेड करने बैठ जाओगे तो ऐसा नहीं होता है। आपको पहले प्रैक्टिस करनी है, देन जो है आपको ट्रेड करना है, ठीक है। आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आप परफेक्ट नहीं बनोगे, because practice makes a man perfect, ठीक है। और बाकी आपको TELEGRAM CHANNEL का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाए, मिल ही जाएगा। और इस इंडिकेटर की सेटिंग्स भी जो है मेरे टेलीग्राम पे ही देखने के लिए मिलेगी। बाकी और आपको प्रॉफिट करना है, मेरे साथ ट्रेड करना है, मेरी ट्रेड्स को कॉपी करना है, तो उसके लिए भी आपको टेलीग्राम जो है ज्वाइन कर सकते हैं आप, मेरा लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे भी मैं ऐसी वीडियोज़ लाने वाला हूँ जिनमें मैं आपको भर भर के Price action देने वाला हूँ, Price action वीडियोस देने वाला हूँ। और भी मेरे चैनल पे काफ़ी सारे वीडियोस आपको देखने के लिए मिल जाएंगी जिनमें भी, जिनमें मैंने Price action के बारे में बताया है। मैं कोई ऐसी चीज़ नहीं बताता हूँ जो मार्केट में फॉलो नहीं होती है, या फिर ऐसी कोई चीज़ नहीं बताता हूँ जो बग्स पे डिपेंड हो या फिर ऐसे वैसे, क्योंकि ऐसी चीज़ कोई मार्केट में होती नहीं है, ठीक है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप वीडियो को, अ, मेरे चैनल के और भी वीडियोस को देखना ताकि आपका नॉलेज बढ़े और आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनो, ठीक है। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।